नमस्कार, मैं आसिस राठोर आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूँ, जिस राज्ज में जिस पाटी की सत्ता हो और वही पाटी अपने खिलाफ आंदोलन करने लगे तो सोच लिजिए क्या होगा, उस पाटी पर से राज्ज की जनता की पुरी तरीके से भरोसा जो है वो बैठी हुई है, पानी की समस्या दिली में आम आदमी पाटी की वज़ा से हो रही है, और अंसन कर रहे हैं ये पानी की समस्या को लेकर के यानि अपनी सरकार और अपनी सरकार के खिलाफ ही ये अंसन कर रहे हैं, इसको लेकर के एक बड़ी लहर जो है वो आ गई है सामने, औ आम आदमी पार्टी के उपर एक बहुत बड़ा सिकंजा कस चुका है दिल्ली हाई कोट में दोस्तों जी रह चली और जी रह चलते चलते दिल्ली हाई कोट ने एक बहुत बड़ा एक्शन ले लिया और एक ऐसी बात कह दी जिससे की पूरी आम आदमी पार्टी बॉखला गई देखिए पानी की समस्या दिली में बहुत जादा समस्याओं से दिली की जनता गुजर रही है अब इसको लेकर के इस पे पॉलिटिक्स बीजेपी नहीं कर रही है आम आदमी पाटी कर रही है पानी की समस्या को ये खतम नहीं कर पारें लेकिन इस पर पॉलिटिक्स जरूर कर रहे हैं अब यहां पर दिल्ली हाई कोट में जो राउ जबेनी कोट के जमाना देने वाले जो फैसले थे राउ जबेनी कोट की वेकेसन बेंच न्याए बिंदू जी ने जो जमाना दे दिया बिना अर्विंद केजरिवाल की फाइल पढ़े हुए तो जमानत की रोक की अपील को लेकर के जमानत को चुनाती देने के लिए दिल्ली हाई कोट इस वी राजू पहुंच गए और उसी मैंसे जो हाई कोट का तगरा एक्शन और तगरा फैसला जो आया इससे अर्विंद जिल से नहीं निकलने देना चाहती है एडी ऐसा आरोप लगाया जा रहा है लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं कि ऐसा कोई मामला नहीं है कि इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट चाहेगी कि अर्विंद केजरिवाल जिल से नहीं निकले जब सुप्रिम कोट ने अंत्रिम रहा दिया तो क्या इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट ने उस वक्त विरोध किया सहमती जता दी कि ठीक है संजैंग को आप दमाना दे दीजी लेकिन जो में सस्पेक्ट हो किगपीन हो मास्तर माइंड हो जो इस केस का मुख करता धरता हो अगर उसको जमाना देने की बात आगर सा पर आ रही है वो यह है कि एक लाग के नीजी मुचलके पर राव जवेन्यू कोट की वेकेशन बेंच न्याई बिंदू ने इनको जमानत तो दे दी और इसलिए पुड़ा बवाल और पखेरा शुरू हो गया जमानत का फैसला जब जज न्याई बिंदू ने सुनाया तो एड सुनाती दी जा सके लेकिन ऐसी क्या जल्दबाजी थी राव जवेन्यू कोट की वेकेशन बेंच के जज न्याई बिंदू जी का कि उन्होंने 48 घंटे का स्टे भी नहीं लगाया और जमानत दे दी हलाकि बेल बॉन्ट पे साइन नहीं हुआ था नहीं तो मामला कुछ और ह हो जाता तो देखिए कोट ने एडी की इस अपील को चुकडा दिया और अरविंद केजरीवाल की रहाई का रास्ता साफ कर दिया और इसलिए पूरा मामला जो है वो धदक रहा है अब ज़रा देखिए जो ये ख़वर थी कि उनके बेल का पुरी तरीके से जो है वो विरोध ना करे ये आम आदमी पार्टी का दोस्तों कहना है अब मुझे आप ये बताईए कि किसी मामले में कोई आरोपी है और उस आरोप के मामले में उस एजनसी ने पुक्ता सबूत इकठे किये हैं और कोट में सबमिट भी किया है और उस पे नयाएक मुहर भी लगी है तो आप कैसे कह सकते हैं कि आप विरोध ना कीजी विरोध करना इंपोर्समेंट डिरेक्टरेट का तो अधिकार है और उस पर से भी वो सरकारी वकील है तो फिर आप ये किस आधार पे बात कह रहे हैं कि विरोध नहीं कीजी और बहुत ही शालिंता से बाते रखिए शालिं आम आदमी पार्टी का कहना है कि गिरफतारी के बाद से अरबिंद केजोरीवाल का 8 kg वजन जो है वो कम हो गया है. सबसे पहले तो इस ख़बर पे मैं आपको बता दू दोस्तों कि जिनको खुलिस्ट्रॉल का प्रोब्लम है, जिनको मोटाबे का प्रॉबलम है तो अर्विंद केजरिवाल के हिसाब से आप जेल में चले जाएए आपका वजन घट जाएगा इनके एक अथना अनुसा लेकिन तिहार जेल की मेडिकल रिपोर्ट भी ये कहती है जेल प्रसासन भी ये कहती है कि अर्विंद केजरिवाल का वजन तिहार जेल में घटा नहीं एक किलो बढ़ गया है तो ये वजन के उपर किस तरीके से राजनिती और सियासत किया जा रहा है ये मामला आए अब देखिए यहां पर प्रविन शंकर कपूर जोकी भाजपा के प्रवक्ता है वो चीज़ बताने से पहले मैं आपको बता द अरीके से एक्शन लेने को लेकर के स्टेट्मेंट दे चुकी है और दोस्तों राव जवेन्यू कोट ने जो जमानत दिया उसको फिलहाल तो रोक दिया दिल्ली हाई कोट ने और कहा कि सोमवार को नहीं तो मंगलवार को 24 जुन को नहीं तो 25 जुन को इस पर फैसला सुनाए है कि जो 24 और 25 जुन को जो फैसला आएगा हो सकता है कि अर्विंद केजरी वाल की जमानत जो है वो रद होगी और जो राव जवेन्यू कोट ने जो जमानत देने का फैसला सुनाया था उस फैसले को भी दिल्ली हाई को रद करेगी यह स्टेटमेंट आ रहे हैं और अगर ऐ है सक्यों का कहना है तो इसके बाद से एकर्ज़न मोड में आ जाएगी कोंग्रिस पार्टी और बीजे पी डिल्ली में और अर्विंद केजरी वाल से इस्तिपे की मांग करेगी क्योंकि पाणी की समस्या चरम सीमा पे है और जब दिल्ली हाई कोट भी इनको लतार लगा दे देगी रावजवन्यू कोट के जमानत वाले फैसले को खारिच कर देगी तो यह तमाम चीजे जब होगी तो अर्विंद केजरी वाल को किसी भी हालत में दिपा देना होगा क्योंकि इनका जमानत जो है राव जवेनिव कोट से दिया हुआ वो लटक गया है अब ऐसे मामलों में देखिए बाद भी बाद प्रतिकिलिया है जो है वो पूरी तरीके से चल रही है बहुत तरह की बाते सामने आ रही है अब इस पर देख लिजे दिल्ली भाजपा प अधाधिकारी नियाय पालिका को प्रभावित करने और अनुकूल पैसला दिलाने के लिए उनकी स्वास्त स्थिति को सारवजनी करने की कोशिश कर रहे थे दोस्तों सबसे शर्म की बात ये मुझे लगती है कि जब किसी को जमानत चाहिए तो वो अपने स्वास्त को और इस घटिया राजनीती में न्याय पालिका तो नहीं फसने वाली है और देखिए न्याय पालिका को आम आदमी पाटी प्रभावित कर रही है कि वजन का मुद्दा उठा करके उनका वजन जो है वो कम हो गया है ताकि अरविंद के जिरिवाल के फेवर में फैसला सुनाया जाए दिल्ली हाई कोट के तरफ से लेकिन इनकी जितनी कोशिशे हैं वो सब नकामियाब हो जाएगी जैसा कि दावा किया जा रहा है जो सोमवार को या मंगलवार को जो फैसला आएगा उससे आम आदमी पार्टी की बहुत जादा मुश्किले जो हैं वो बढ़ने वाली है अलाकि आप क्या सोचते हैं दोस्तों इन तमाम मुद्धों पर अपनी विचाज ओवे कीजिएगा और ऐसे लेटेस्ट अब्डेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर इसकर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जो कीजिएगा